जब एक कवि, एक शायर, आप तो इश्क लिख रहे थे, लिखते लिखते अचानक आपके अंदर एक गुस्सा आ गया है, नाराजगी है। जब वो फूटती है तो मैं देख रहा हूँ कविता के रूप में इस तरह फूट रही है, तो ये, ये नाराजगी वक्ती तौर पर है, एक घटना से उपजी है, या वो बहुत पहले से चली आ रही थी?
देखिए, मैंने जब अपने जीवन की पहली कविता लिखी थी और आपके चैनल पे ही ये मैं बहुत पिछली बार Sahitya Tak में जब हम दिल्ली में थे तो मैं कह चुका था कि मेरे जीवन की पहली कविता ही एंगर से जन्मी थी, वो नाराजगी से जन्मी थी। जब एक लड़की ने अचानक मुझे बोला कि भाई मेरे लेटर्स और फोटोग्राफ्स लौटा दो, ये कहानी सबको पता है और ये Sahitya Tak पे भी हजार बार लोग सुन चुके हैं। तो मुझे इस बात पे बेहद गुस्सा आया, बेहद नाराजगी हुई कि तुम्हारा मेरे अंदर जो इन्वेस्टमेंट था वो सिर्फ एक लेटर और फोटोग्राफ थे कुछ, मेरा इन्वेस्टमेंट मैंने तुमसे दो साल पागलों की तरह प्यार किया है। तो वो जो एक नाराजगी थी, उस नाराजगी से पहली नज्म जन्म लेती है, आंखों की चमक, जीने की लहक, सांसों की रवानी वापस दे, मैं तेरे खत लौटा दूंगा, तू मेरी जवानी वापस दे। तो एक हेल्दी एंगर जो है, जो एक स्वस्थ नाराजगी है, वो मेरे अंदर हमेशा से रही है और हमेशा रहेगी। जब भी मुझे लगेगा कि पाश एक बात कहते थे ना कि सबसे जो बुरी बात है वो ये है कि आपकी नाराजगी का मर जाना, आपके सपनों का मर जाना।
मर जाना।
रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं, कुत्सित कलंक का बोध नहीं छोड़ेंगे हम, लिए बिना प्रतिशोध नहीं छोड़ेंगे। नाराजगी को ना जब हमने बड़ा नेगेटिव इमोशन माना तो बड़ी गलती कर दी। आज जो हम आजाद बैठे हुए हैं दो हज़ार बीस में, ये शायद भगत सिंह की, अशफाक की नाराजगी का ही नतीजा है कि हम आज यहाँ आजाद बैठे हुए हैं। वो नाराज नहीं हुए होते ना, हम आज भी गुलाम होते। तो दिनकर की मैं पंक्तियां याद दिलाता हूं और मैं चाहता हूं कि ये देश नाराजगी को सही इमोशन में ले, सही अर्थों में ले कि कुत्सित कलंक का बोध नहीं छोड़ेंगे हम, लिए बिना प्रतिशोध नहीं छोड़ेंगे, अरि का विरोध अवरोध नहीं छोड़ेंगे, जब तक जीवित है क्रोध नहीं छोड़ेंगे।
क्या बात, वाह
तो ये क्रोध आप संभाल के रखें। निदा फाजली, अगर आप दिनकर को नहीं समझ पाए तो मैं निदा फाजली को कोट कर देता हूं कि दुनिया ना जीत पाए तो खुद को ना हारिए, दुनिया ना जीत पाए तो खुद को ना हारिए, थोड़ी बहुत तो जहन में नाराजगी रहे।
जी। दुनिया ना जी तो खुद को ना, क्या बात, वाह। एक चीज और मनोज भाई देखी जाती है कि जब इंसान सक्सेसफुल हो रहा होता है उस वक्त वो कुछ नहीं बोलता। आपको मैंने इधर देखा है, आप अपने शीर्ष पर हैं आज की तारीख में, आपके गाने धूम मचा रहे हैं, हर कोई आपसे गाने लिखवाना चाहता है, लेकिन फिर भी आपके अंदर एक एक रिबल है, एक विद्रोही आपके अंदर बैठा हुआ है जो बोलता है। अमूमन हमारी इंडस्ट्री या किसी भी इंडस्ट्री में आप देखें तो जब आप सत्ता पर होते हैं, शीर्ष पे होते हैं, बोलते नहीं हैं।
तो ये एक हैरानजनक बात है कि Manoj Muntashir जब जब पीक पे रहे और माशाअल्लाह और आगे जाएंगे, ये तो एक शुरुआत है मैं कह सकता हूं, लेकिन उस वक्त बोल रहे हैं, तो ऐसे वक्त में खतरा नहीं होता बोलने का।
अब देखिए, यही विडंबना है, इससे बड़ी कोई विडंबना नहीं हो सकती कि जब आप कामयाब नहीं होते हैं, जब आप पीक पे नहीं होते हैं, तब आप बोले भी तो सुनता कौन है। तो इसलिए जो लोग पीक पे बैठे हुए हैं उन्हीं की तो जिम्मेदारी है, उन्हीं को तो बोलना होगा। आप सोचें, अगर आठ साल पहले यही Manoj Muntashir बोल रहा होता तो मुझे मंच कहाँ मिलता, मुझे आप जैसे बड़े लोग जो मेरी बात को पहुंचाते हैं दुनिया तक, मुझे आप जैसे लोग कहाँ मिलते। तो आज जब मैं एक ऐसी पोजीशन में हूं कि मैं अपनी जबान से लाखों की आवाज निकाल सकता हूं, लाखों के लिए बोल सकता हूं, अगर मैं आज चुप रह गया, एक छोटी सी, मैं माफ कीजिएगा मेरी भाषावली को, मेरी शब्दावली को, पर अगर एक टुच्ची सी मानसिकता लेके मैं चुप रह गया ना कि अगर मैं बोलूंगा तो मेरा नुकसान होगा, तो मैं बहुत ही बढ़िया मैथमेटिक्स देख रहा हूं कि मेरे बोलने में एक मेरा नुकसान हो सकता है, लेकिन मेरे पीछे जो लाखों लोग खड़े हैं उनका फायदा हो रहा है, उनको आवाज मिल रही है। तो ये लाखों का फायदा जरूरी है, किसी एक व्यक्ति विशेष का नुकसान उसके लिए किया जा सकता है।
मैं आपकी हिम्मत की, आपके हौसले की, आपके जज्बे की दाद दूंगा, जो कि बहुत कम लोगों में नजर आता है। लोग जब सिस्टम में शामिल हो जाते हैं तो उस सिस्टम के साथ चलते हैं, सिस्टम बदलने की करते शुरुआत है तो इसलिए कि हम सिस्टम बदलने आए हैं, लेकिन सिस्टम फिर धीरे धीरे उनको अडॉप्ट कर लेता है, वो उसमें समाहित हो जाते हैं और उसके साथ बहना शुरू कर देते हैं। मेरे लिए बहुत कम लोग ऐसे मैंने अपनी जिंदगी में देखे होंगे, जिनमें से एक आप हैं जो आज खुलेआम बेधड़क अपनी बात कह रहे हैं, तो इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।